हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की और ट्रेन लाइन के नीचे यहाँ पर आया, साथ साथ 200 दिनों के मूविंग एवरेज के नीचे आया। इंट्राडे को जो है अंदर ये 200 दिनों के मूविंग एवरेज को तोड़ा है, तो कहाँ तक नीचे जा सकता है वो हम चर्चा करेंगे। और पहले ही यहाँ पर सबसे पहले तो आप भी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। जब इसके अंदर <clears throat> यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आया था तभी हमने चर्चा की थी। आप हमारे प्रीवियस वीडियो को देख सकते हैं, वो वीकली चार्ट की एनालिसिस की थी कि ये ग्यारह सौ रुपये तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है, वहाँ तक गया भी। ग्यारह सौ रुपये पर रजिस्ट्रेशन फेस करता है, कर सकता है, वो भी हमने यहाँ पर बात की थी, क्योंकि वहाँ पर दो सौ वीक का मूविंग एवरेज है, नीचे आया। फिर यहाँ पर एम ए सी डी का बेरिश क्रॉसओवर हुआ था इस लेवल के आसपास, अभी हम वो भी देखेंगे। तभी हमने चर्चा की थी कि अगर नीचे भी आ सकता है तो, लेकिन नीचे आ सकता आ, आता है तो अगर किसी को खरीदना है तो वहाँ पर एक जो है बाइंग की अपॉर्चुनिटी बन सकती है और कुछ सपोर्ट और रजिस्टेंस वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो आपको बता दूं कि जो सपोर्ट होते हैं, एक सपोर्ट अगर टूटता है उसके बाद के जो नीचे का सपोर्ट होता है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है। अगर एक रजिस्टेंस टूटता है ऊपर की तरफ, उसके बाद का जो नेक्स्ट रजिस्टेंस होता है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है, कोई भी शेयर हो। तो ये सपोर्ट और रजिस्टेंस जो होते हैं वो काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं, इसके ऊपर आप चाहे तो नज़र बना के रख सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर जो है ट्रेंड लाइन का ये ब्रेकडाउन दिया है, दो सौ दिनों के मूविंग एवरेज को भी तोड़ा है इंट्राडे में। अभी दोपहर का टाइम बाकी है, कहाँ तक कहाँ आज की जो क्लोजिंग है वो मायने रखती है, कहाँ पर क्लोजिंग होती है और कहाँ पर क्लोजिंग होती है तो अच्छा रह सकता है, वो भी हम देखेंगे। और पहले तो जो आज के कारोबार की बात कर लेते हैं। अभी दस बजे के आसपास का अपडेट है, दो लाख के आसपास की जो है डिलीवरी उठी है। अभी भी जो है डिलीवरी वॉल्यूम यहाँ पर अच्छा लग रहा है, सिक्सटी टू परसेंट की डिलीवरी उठी। पिछले दिनों में भी अगर आप देखेंगे यहाँ पर अच्छी चीज़ यहाँ पर ये लग रही है कि ये दो सौ दिन के मूविंग एवरेज के आसपास, खास करके नौ सौ अस्सी से हज़ार रुपये के आसपास अगर देखें, यहाँ से लेकर यहाँ तक अच्छी खासी डिलीवरी उठी। और अब देखिए पंद्रह मिनट का चार्ट, आज सवेरे ही जो है ये प्रेशर में था, नीचे आया, हज़ार को तोड़ा, फिर एक हल्का सा बाउंस बैक देने की कोशिश की, एक हज़ार दस तक गया, वापस से अभी एक हज़ार के आसपास ये काम कर रहा है। और वॉल्यूम जैसे कि देखें तो यहाँ पर अच्छा बना हुआ है, कल भी वॉल्यूम अच्छा था। इसके अंदर जो है कल भी अगर आप देखेंगे सवेरे वॉल्यूम कम था, दोपहर के बाद जो है अच्छा खासा वॉल्यूम आता है। आज भी देखना बनता है कि इसी तरीके से कामकाज होता है या नहीं। बाजार के अंदर भी आज हालांकि थोड़ा सा प्रेशर है। और यहाँ पर वीकली चार्ट के ऊपर ज़रा देखें तो ये आप देख सकते हैं दो सौ वीक का मूविंग एवरेज, ये व्हाइट कलर की लाइन जो कि ग्यारह सौ रुपये के आसपास है। पिछले हफ्ते जो है बिल्कुल उसी लेवल के आसपास इसने रजिस्टर फेस किया था। ये जो है डोजी कैंडल बनी वीकली चार्ट के ऊपर, वो भी गिरावट के अंदर, गिरावट के अंदर भी कह सकते हैं। और ये जब इसके अंदर ये कंसोलिडेशन चल रहा था, यहाँ पर ये ऐसी कैंडल बनी है तो एक रिवर्सल की पॉसिबिलिटी जो है यहाँ पर लग रही थी। लेकिन ये वीकली चार्ट है, वो भी हमने चर्चा की थी, वीकली चार्ट लंबा चार्ट होता है तो तेज़ी या बाउंस बैक आने में जो है देर लग सकती है। साथ साथ एक चीज़ और है कि ये डोजी कैंडल की, उसके ऊपर भी हमने चर्चा की थी, इसलिए हम कहते हैं कि पूरा वीडियो ज़रूर देखा करें। इसका जो लो है जब तक इसके ऊपर बरकरार है तब तक तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। और आज जो है ये इस लो को इसने तोड़ा है, आप यहाँ पर साफ साफ देख सकते हैं, ये जो पिछले हफ्ते का लो था इससे नीचे का लो बनाया है इसने। तो इस हफ्ते क्योंकि ये छोटा हफ्ता है, आज बुधवार है, कल का दिन जो है आखिरी दिन है, कल तक अगर इस लो के ऊपर अगर एक लो कितना था एक हज़ार और पाँच के आसपास का, इसके ऊपर अगर क्लोजिंग दे दे तो अच्छा रह सकता है, अदरवाइज थोड़ी सी गिरावट की संभावना हो सकती है। लेकिन जो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है अभी भी जो है वो नज़दीक दिख रहा है, क्यों ऐसा लग रहा है वो भी हम देखेंगे। यहाँ पर अगर देखें डेली चार्ट के ऊपर भी ये बड़ी मूविंग एवरेजेस लगाई है, गोल्डन क्रॉसओवर होने की एक संभावना यहाँ पर जो है अभी भी है, लेकिन वो भी हमने यहाँ पर जो है आप नया कुछ जो है सीख सकते हैं। यहाँ पर जो है कई चीज़ें सीखने की है। फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज अभी नौ सौ चौरानवे रुपये के आसपास है, दोनों के बीच में छः रुपये का फासला रह गया है। लेकिन अगर ये जो है इसका प्राइस आज जो है थोड़ा सा नीचे आया है, अगर ये फिफ्टी डेज़ के मूविंग एवरेज के नीचे कामकाज करने लगे तो ये फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज वापस से नीचे इस तरीके से कर्व ले सकता है, क्योंकि ये मूविंग एवरेज है, तो ये भी जानना ज़रूरी है। तो प्राइस अगर इसके ऊपर है जब तक, तब तक ऐसा लग रहा है कि गोल्डन क्रॉसओवर हो सकता है, अदरवाइज थोड़ी सा देर लग सकता है, मतलब कि इसके ऊपर वापस से प्राइस निकले तब जो है वापस से गोल्डन क्रॉसओवर होने की संभावना हो सकती है। और अगर गोल्डन क्रॉसओवर होता है उसके बाद जो है टेक्निकल चार्ट की बात करें तो एक अच्छी तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। लेकिन फिलहाल इसके आसपास ही आज जो है वहीं पर इसने सपोर्ट लिया है, लेकिन फिर भी अभी भी उम्मीद जो है एक मतलब कि बनी हुई है, क्योंकि यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर बात करें तो अच्छा खासा जो है एक्यूमुलेशन हुआ है। तो नौ सौ अस्सी रुपये से हज़ार का जो लेवल है, मुझे ऐसा लग रहा है कि इसको तोड़ना इतना आसान नहीं होगा। कुछ बड़ा अगर जो है रीज़न हो तो ही जो है इस लेवल को ये तोड़ सकता है, अभी ऐसा लग रहा है। क्योंकि और रीज़न की बात करें तो या तो मार्केट के अंदर जो है करेक्शन आए, या तो इसके अंदर मतलब कि कुछ ऐसी सरप्राइजिंगली न्यूज़ आए। फिलहाल तो ऐसी कुछ न्यूज़ है नहीं गिरावट की वजह, मतलब कि ऐसा यहाँ पर लग रहा है। लेकिन अगर मार्केट के अंदर ज़्यादा गिरावट आती है तो इसके अंदर गिरावट आ सकती है, अदरवाइज अभी भी ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना हुआ है, क्योंकि ऐसा लग रहा है क्योंकि यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर आप डिलीवरी वॉल्यूम देखें वो काफ़ी ज़्यादा जो है इसके अंदर एक्यूमुलेशन हुआ है। और इसके नीचे भी जो सपोर्ट है वो भी नज़दीक दिख रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर पहले तो इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज देखें, यहीं पर हमने चर्चा की थी पिछले तीन चार दिन पहले, वो वीडियो सभी भी अभी भी जो है मौजूद है, आप उसको देख सकते हैं। इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पर लग रहा था, और जैसे ही इसको तोड़ा, अगर इसको तोड़ता है तो जो है स्ट्रेंथ जो है वो उसके अंदर कमी आ सकती है, और वो आई भी। और यहाँ पर जो है एम को भी हम अभी देखेंगे, पहले तो बुलिंजर बैंड को देख सकते हैं। यहाँ पर भी अगर देखेंगे इसकी मिडल लाइन कल इसने तोड़ी थी, लेकिन उसके आसपास इसने क्लोजिंग दी थी। आज इसको तोड़ा, जैसे ही मिडल लाइन को तोड़ा, जैसे कि हमने चर्चा की कि एक सपोर्ट अगर टूटता है तो उसके बाद का जो नेक्स्ट सपोर्ट होता है वहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है। तो ये सपोर्ट टूटता और जो इसकी निचली लाइन है बुलिंजर बैंड की, वहाँ तक आने की कोशिश की। नौ सौ पचानवे के आसपास का लो बनाया आज। एम की बात करें तो यहाँ पर भी आप देखें तीन दिन पहले ये हल्का सा बेरिश क्रॉसओवर हुआ था, और उसके बाद ये जो है तब इसने साथ साथ ये इक्कीस दिन के मूविंग एवरेज को भी जो है तोड़ने की कोशिश की थी, और तभी इसके अंदर गिरावट की संभावना तो लग रही थी। लेकिन एक मतलब कि यहाँ पर अभी देखें कि ये बेरिश क्रॉसओवर जो है इस पहला बार था वो छोटा बना था अभी भी, और वहाँ पर भी हमने चर्चा की थी कि सपोर्ट अभी भी जो है नज़दीक लग रहा है, वो भी हम देखेंगे। यहाँ पर आर एस आई ज़रा देखें चौवालीस के आसपास यहाँ पर है, तो अगर ज़्यादा गिरावट अगर आती भी है थोड़ी सी, मतलब कि साढ़े नौ सौ नौ सौ तक आता है, तो ये जो है तीस के आसपास आ सकता है आर एस आई. वहाँ पर ओवरसोल्ड जोन के आसपास पहुँच अगर पहुँचता है तो वहाँ से वापस से जो है बाउंस बैक आने की संभावना रह सकती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फिबोनाची का रिट्रेसमेंट, ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। ये सब के जो लेवल है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो तेज़ी आई थी उसके जो है रिट्रेसमेंट है और प्राइसेस के अंदर थोड़ा सा जो है चेंजेस हो सकता है। अब यहाँ पर अगर देखें 61% का रिट्रेसमेंट जो कि नौ सौ अस्सी रुपये के आसपास है। बार बार इस लेवल के आसपास इसने सपोर्ट लिया है बार बार, और अच्छी खासी इसके अंदर जो है तेज़ी भी आई है। कई लोगों को इसके अंदर फायदा भी हुआ होगा क्योंकि शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स भी हो सकते हैं, लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स भी। सिर्फ आप इसके अंदर मतलब कि ट्रेडिंग नहीं करते, वो मतलब कि ऐसा इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे लोग भी नहीं करते। ये मतलब कि शेयर मार्केट है, इसके अंदर short term traders, long term traders, intraday traders सभी लोग मतलब कि हो सकते हैं। और काफ़ी हमें कमेंट्स भी आते हैं, कई लोगों ने जो है नौ सौ अस्सी रुपये के से लेकर हज़ार रुपये के आसपास खरीदा, ऊपर में एक हज़ार पचास से लेकर एक हज़ार सत्तर के आसपास बेचा। चार बार ये सिलसिला हुआ था। ऐसा नहीं है कि ये शेयर मतलब कि वहीं के वहीं अटका हुआ है, ट्रेडिंग तो इसके अंदर होती है, वॉलेटिलिटी भी होती है। अब जैसे यहाँ पर देखें तो नौ सौ अस्सी रुपये वो एक अच्छा सपोर्ट बन सकता है। उसके नीचे का सपोर्ट यहाँ पर फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट जो कि नौ सौ रुपये के आसपास है, वहाँ पर इसको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल सकता है। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो ग्यारह सौ रुपये के आसपास, क्योंकि वहाँ पर है सेवेंटी एट परसेंट का रिट्रेसमेंट। अभी प्राइस जो है इन दोनों के बीच में, नीचे में सौ रुपये, ऊपर में सौ रुपये, इस तरीके से ये फंसा हुआ है, इस रेंज के अंदर फंसा हुआ है ऐसा लग रहा है यहाँ पर कहीं ना कहीं। तो अब इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देख लेते हैं। हज़ार रुपये फिर से हज़ार रुपये के आस जो है पार पहुंचा। अभी टाइम की बात करें तो दोपहर के ग्यारह बजे के आसपास का टाइम हुआ है। वीडियो की शुरुआत की थी तब ये थोड़ा सा हज़ार के नीचे था, वापस से थोड़ा सा हज़ार के ऊपर आया। अभी देखिए यहाँ पर आज फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के नीचे भी काम कर रहा है और इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज के नीचे काम कर रहा है। पहले तो आज की क्लोजिंग की बात करें तो एक हज़ार और पाँच के ऊपर भी अगर क्लोजिंग दे दे तो अच्छा रह सकता है। और आज नहीं तो कल, कल अगर कल भी इस लेवल के ऊपर अगर क्लोजिंग दे दे तो अच्छा रह सकता है, क्योंकि पिछला हफ्ता का जो लो है उससे ऊपर अगर क्लोजिंग दे तो अच्छा रह सकता है, जो डोजी कैंडल बनी थी। साथ साथ स्ट्रेंथ कब वापस आ सकती है तो ये जो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये फाइव और नाइन डेज़ का मूविंग एवरेज और इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज, अब ये एक हज़ार और बीस के आसपास ही है, तो इस लेवल को अगर क्रॉस कर दे तब इसके अंदर स्ट्रेंथ वापस आ सकती है। और यहाँ पर अब इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन की बात करें तो पहला सपोर्ट जो है एरिया जो आज का लो बनाया उसी लेवल के आसपास, यानी कि नौ सौ पचानवे के आसपास यहाँ यहाँ पर दिख रहा है। उसके नीचे देखें तो नौ सौ अस्सी रुपये का लेवल, तो ये इसके नज़दीकी सपोर्ट दिख रहे हैं। अभी भी मुझे ऐसा लग रहा है कि ये लेवल काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन सकता है। अगर मतलब कि इसको तोड़ पाना इतना आसान नहीं होता हो सकता है, अगर आ, मतलब कि नीचे गिरावट आती है तब की बात है, ज़्यादा मार्केट के अंदर गिरावट आती है तभी इस लेवल को जो है टूटने की इसकी संभावना हो सकती है। फिलहाल तो ऐसा ही लग रहा है यहाँ पर। और अगर इसके नीचे जाता है तो जो है दूसरा इसका जो सपोर्ट एरिया है वो जो है नौ सौ पचास, नौ सौ बीस और नौ सौ रुपये के आसपास का जोन यहाँ पर दिख रहा है। और ये लेवल भी ज़्यादा दूर है नहीं, अभी हज़ार रुपये का तो प्राइस है। और अब अगर रजिस्टेंस की बात करें तो जैसे कि हमने चर्चा की, एक तो पहला रजिस्टेंस नज़दीकी रजिस्टेंस अगर देखें तो एक हज़ार और पंद्रह, उसके बाद देखें तो एक हज़ार और पच्चीस रुपये के आसपास का यहाँ पर दिख रहा है, क्योंकि ये जो है इन तीनों ही मूविंग एवरेज इसी के आसपास काम कर रही है, तो ये इसका नज़दीकी रजिस्टेंस है। दूर के रजिस्टेंस की बात करें तो एक हज़ार और पचपन से लेकर ग्यारह सौ रुपये का लेवल, ये जो है एक दो जो है दूर का रजिस्टेंस दिख रहा है, क्योंकि वहाँ पर दो सौ दिन का मूविंग एवरेज और पचास वीक का मूविंग एवरेज है। और आज के दिन की बात करें, दोपहर के बाद क्या बनता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। क्या थोड़ा सा हल्का सा बाउंस बैक आने की इसके अंदर कोशिश कर सकता है या नहीं, क्योंकि आज का हाई तो जो है अच्छा खासा बना था ऊपर में, इसीलिए नौ दिनों के मूविंग एवरेज के आसपास।
तो क्या बाउंस बैक देता है या नहीं वो देखना बनता है। आज की क्लोजिंग कहाँ पर रहती है वो मायने रखती है। एक हज़ार और पाँच के ऊपर क्लोजिंग दे, दे पाता है या नहीं। वैसे मुझे ऐसा लग रहा है कि इसी लेवल के आसपास ये क्लोजिंग दे सकता है, या फिर एक हज़ार पाँच से ऊपर एक हज़ार से लेकर एक हज़ार और दस के आसपास की क्लोजिंग रह सकती है। अगर हज़ार के नीचे क्लोजिंग देता है तो तकरीबन जो है नौ सौ नब्बे रुपये से लेकर हज़ार रुपये के बीच में ये इसकी क्लोजिंग रह सकती है, ऐसा यहाँ पर फिलहाल लग रहा है। तो शाम को इसके ऊपर डिटेल में चर्चा करेंगे। और अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तब तक के लिए तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को और हमारे दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखा करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.